डिजाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई आठ इंच ली है और आस्तीन की चौड़ाई साढ़े नौ इंच ली है। तो फ्रेंड, अगर आपका बाजू का साइज बड़ा है तो आप इसकी चौड़ाई ग्यारह इंच लें। अब हम यहाँ से डेढ़ इंच की चौड़ाई नापेंगे और यहाँ पे टिक लगाते हुए अब हम इसे एक बराबर में लाइन अप कर लेंगे। अब हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो एक बराबर में हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे। अब हमें फ्रेंड इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करना है। तो यहाँ से हम दोनों साइड से अच्छे से इसे फोल्ड कर लेंगे ऐसे। इसे इस्त्री कर लें। इस्त्री करने पे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए हमने इसे इस्त्री कर लिया है। इस्त्री करने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें तिरछी में चूनट इसमें ऐसे देना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम दूसरे साइड से ऐसे चूनट दे देंगे तिरछी में। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। नीचे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी कट कर लेना है। अब हम इसे बीच में से एक बराबर में फोल्ड करेंगे। तो हमें ऐसे इसे फोल्ड करना है। तो फ्रेंड, जो आपका आस्तीन का साइज है उसकी साइज नापने के बाद आस्तीन की शेप में आपको इसकी कटिंग कर लेनी है। इस बात का ध्यान रखें फ्रेंड, अगर आपका साइज बड़ा है यानी आपका बाजू चौड़ा है तो उसके लिए आपको कपड़े की चौड़ाई आपको ज़्यादा लेनी होगी, जैसा कि मैंने बताया है साढ़े ग्यारह इंच। हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम साढ़े तीन इंच चौड़ा एक लंबा सा बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई आस्तीन की चौड़ाई के बराबर लेनी है। यहाँ से हम डेढ़ इंच की चौड़ाई नापेंगे और ऐसे टिक लगाते हुए इसे एक बराबर में लाइन अप कर लेंगे। तो हमें यहाँ से एक बराबर में लाइन अप कर लेना है। लाइन अप करने के बाद फ्रेंड अब हम कंगन लेंगे। कंगन की मदद से हमें ऐसे हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको लाइन के अंदर गोल शेप में डिजाइन बनाते जाना है और इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिजाइन की कटिंग कर ली है। डिजाइन की कटिंग करने के बाद इस्त्री की सहायता से अब हम इसे कपड़े पे ऐसे चिपकाएंगे और दूसरे साइड में हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड कर देना है। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेना है। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें कि डिजाइन के ऊपर आपको डायरेक्ट सिलाई नहीं चलानी है, इसके ऊपर आपको थोड़ा-थोड़ा ऐसे सिलाई चलानी है डिजाइन को घुमाते हुए, जिससे आपके डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करके जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपको सिलाई के ऊपर कट नहीं करना है, सिलाई के हल्के से बगल में एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें डिजाइन के बीच में ऐसे छोटा-छोटा कट कर देना है, जिससे हमारा डिजाइन आसानी से फोल्ड हो जाएगा। सिलाई को कट नहीं करना है, बस यहाँ पे हल्का सा आपको कपड़े को ऐसे कट कर देना है। अब हम इसे सीधा करेंगे, तो ऐसे हम इसे अच्छे से सीधा कर लेंगे। इसे सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा डिजाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए, हमने डिजाइन को इस्त्री कर लिया है। अब हमें डिजाइन के ऊपर ऐसे सिलाई चला लेनी है, एक बराबर में सीधी सिलाई। अब हम किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ से हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हम एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई आठ इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है।
अब हम कपड़े में ऐसे चूनट बनाएंगे। तो हमें ज़्यादा छोटा छोटा चूनट नहीं बनाना है, थोड़ा बड़ा बड़ा हमें चूनट बनाना है, जिससे हमारा डिजाइन में बहुत ही सुंदर चूनट वाले डिजाइन का लुक आएगा। चूनट बनाने के बाद चूनट को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा डिजाइन बहुत ही सुंदर दिखेगा। हमने चूनट को इस्त्री कर लिया है। अब गोल शेप वाले डिजाइन को हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर देना है। धागे को कट करने के बाद अब हम डिजाइन के दूसरे साइड में ऐसे सिलाई चलाएंगे। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चलानी है। तो सिलाई चलाते समय हमें डिजाइन को ऐसे घुमाते रहना है, जिससे हमारे डिजाइन में परफेक्ट सिलाई चलेगा और हमारे डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग भी आएगा। हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें इसमें बटम लगा देने हैं, तो हमें यहाँ पे ऐसे बटम लगाने हैं। अगर आपको बटम बनाने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। डिजाइन को उल्टा करते हुए डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा किनारे की साइड में लगाकर हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ऐसे हमें एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और डिजाइन को सीधा कर लेंगे। डिजाइन को सीधा करने के बाद अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक बराबर में होनी चाहिए, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब फ्रेंड इसमें हमें aasteen ke design को ज्वाइंट करना है। तो ये रहा हमारा आस्तीन का डिजाइन। aasteen ke design में हमें इसे ऐसे ज्वाइंट करना है। अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और यहाँ पे ऊपर के साइड में हम चूनट को तिरछी में बराबर करते हुए इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है और डिजाइन में हमें ऐसा फ्लावर वाला डिजाइन लगा देना है। अगर आपको ये डिजाइन बनाने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिजाइन के साथ।